Life has got all those twist and turns, you have got to hold on tight and off you go. इस इंग्लिश का मुझे कुछ समझ में तो नहीं आया फिलहाल, लेकिन इतना जानता हूं कि जिंदगी में आपको बहुत सारे रास्ते मिलेंगे, अच्छे, खराब, बुरे, गंदे, बनने वाले, बिगड़ने वाले, बर्बाद होने वाले, लेकिन आपको अपना रास्ता, अपना लक्ष्य वाला रास्ता नहीं छोड़ना है, उसी पर जाना है। जैसे आप फिगर में देख रहे हो, टेढ़े मेढ़े बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन आपको सीधा अपने लक्ष्य पे जाना है, याद रखिएगा। बीटीसी डीएलएड की 2nd semester math की क्लास शुरू हो चुकी है। आज एक स्पेशल विशेष रूप से क्लास होगी, बेहतरीन से बेहतरीन क्लास होगी। इसमें कम समय में ज्यादा सिखाने की पूरी गारंटी होगी। किसी का नाम नहीं बोलने वाला हूं आज, जो भी जुड़े हैं ईमानदारी से पढ़ेंगे। लास्ट में क्लास खत्म होने पे सबका नाम बोलेंगे, सबके बारे में हर चीज होगा। कमेंट करिएगा जब क्लास खत्म हो जाएगी, रिप्लाई देंगे हम, हम ही रिप्लाई देंगे, खुद कमेंट का रिप्लाई देंगे, लेकिन बाद में, ठीक है। आज एक नया अध्याय होगा आपका चैप्टर नंबर 10, जिस चैप्टर का नाम आप मिला लीजिए, बाकी कुछ भी आपके बुक में चैप्टर नंबर 10 की जगह 11 12 हो सकता है, लेकिन चैप्टर नंबर का नाम क्या है वो देखिए। चैप्टर का नाम आपके सामने आ चुका है, area volume and capacity. Okay, area volume and capacity ये क्या है, इंग्लिश में इसे समझिएगा, हिंदी में भी समझिएगा। इनके बारे में बहुत ही डिटेल में विस्तार से मैं समझाऊंगा, अगले 10 से 15 मिनट हमारे साथ बने रहिएगा। साथियों, एरिया क्या चीज होती है आपने सुना है? कहते हैं हमारा एरिया बहुत अच्छा है, एकदम भोले भाले लोग हैं, बस राजा हरिश्चंद्र हमारी तरफ ही रहते हैं हमारी एरिया में। सुना आपने कि नहीं? कुछ लोग कहते हैं हमारा एरिया तो इतना गंदा है, जितने नालायक टाइप के थे सब हमारी तरफ बसे हैं। तो एरिया का मतलब जानते हो? क्षेत्रफल एक, यानी जैसे कहा जाए आपका एक गांव है तो आपका एक एरिया है, तो वो एक निश्चित है कि भाई ये फलाने गांव यहाँ से यहाँ तक है, ऐसा नहीं है कि पूरे दुनिया में बसा है, नहीं। तो हम आपको थोड़ा math की भाषा में समझाएं तो जैसे ये एक फिगर आप देख रहे हो, क्यों भैया देख रहे हो नहीं देख रहे हो? देख रहे हो ना, एक तरफ लंबा एक तरफ चौड़ा, इसे बोलते हैं रेक्टेंगल, मतलब आयत। आयत इसको लेंथ यानी एल, इसको बी यानी ब्रीथ, ओके, लंबाई और चौड़ाई। हाँ, हम यही सब पढ़ने वाले हैं, आयत, वर्ग, वृत्त और क्या क्या है भाई इसमें, त्रिभुज, चतुर्भुज, आयत के प्रकार, त्रिभुज के प्रकार, घन, घनाभ, इन सब के एरिया निकालेंगे, वॉल्यूम यानी आयतन निकालेंगे, एरिया मीन क्षेत्रफल, कैपेसिटी यानी धारिता, ठीक है। तो ये सब चीजें यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। ईमानदारी से पढ़िएगा, प्यार से पढ़िएगा, जाइएगा नहीं कहीं, बने रहिएगा हमारे साथ। बात करते हैं क्षेत्रफल क्या है। क्षेत्रफल क्या होता है जानते हैं? किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। यहाँ पर हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है, इसलिए हम बंद आकृति का प्रयोग कर रहे हैं, क्योंकि हमें इसका एरिया निकालनी है, ठीक है। यानी जितने दूर में ये बना हुआ है वो क्या इसका क्षेत्रफल है, क्या इसका एरिया है। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, अगर मैं बुक दिखा दूंगा तो पाप हो जाएगा यहाँ पर, तो बुक तो नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मैं एक चीज दिखा दूंगा, वो क्या है, ये देख लो, ये एक बुक है, दूसरी है छोटी सी।
अगर मैं कहूं इसको मैं इस पर चिपका दूं तो ये भी एक आयताकार है। जितनी दूर ये बुक ने जगह घेरा इस बोर्ड की, ये इस बुक का क्या है, एरिया है, मतलब क्षेत्रफल है। समझ गए ना हो? हा? ये आयताकार की है भी, तो जितना इसने जगह छुपा लिया ये क्या इसका एरिया, जैसे इस पर रख दिया तो ये देखो इतना छुपा लिया, ये इसका एरिया है। ओके, समझ गए। अब बात करते हैं कि ये ऐसे तो काम चलेगा नहीं, परीक्षा वरीक्षा में कैसे होगा भैया, कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं, भागने का नहीं। चलिए, अगर मैं इसको क्वेश्चन नंबर वन मान लूं, ये मान लूं कि तीन सेंटीमीटर है और ये मान लूं मैं पाँच सेंटीमीटर है। आ, इसको हटा दो, कोई मतलब नहीं है फिलहाल, आप समझ गए हो। तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, what is the area of this rectangle, कैसे होगा समझिएगा क्या होगा। हम लिखेंगे आयत का क्षेत्रफल बराबर, याद रखिएगा एक चीज और, किसी भी इस तरह की आकृति यानी जो बंद आकृति चारों तरफ से है उसका क्षेत्रफल उसकी लंबाई और चौड़ाई का गुणा करके निकाला जा सकता है। विशेष रूप से आयत और वर्ग में ये लागू होता है, ठीक है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी L into B, length into breadth. Okay, तो लेंथ कितना है फाइव और ब्रीथ कितना है थ्री, फाइनल में फिफ्टीन सेंटीमीटर। स्क्वायर लगाना नहीं भूलना, नहीं तो आंसर गलत माना जाएगा, क्योंकि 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 वेरिएबल में जब दो वेरिएबल का मल्टीपल होता है तो स्क्वायर लग जाता है, घातें जुड़ जाती हैं। यहाँ पर सेंटीमीटर है, ये भी सेंटीमीटर में था, दोनों का गुणा हुआ इसलिए स्क्वायर लग गया। स्क्वायर नहीं लगाओगे, जैसे बारात में दुल्हा जाए और बिल्कुल आप लोग जैसे बन के जाए, थोड़ा मुकुट उकुट ना पहने, ऊपर मेंटेनेंस में ना जाए तो लोग पहचाने ना पाएंगे दुल्हा है, दुल्हा भाई है, दुल्हा फूफा है, कौन है, गड़बड़ हो जाएगा ना, फिर कहीं बदली अदली हो जाएगी। तो इसलिए उसको अलग बनाया जाता है, पहचान रहे कि भाई हाँ ये वही है, यही है, यही। वैसे इसको अलग बनाया जाता है कि आंसर है, इसके ऊपर स्क्वायर लगता है। समझ गए? हम्म, समझ गए। अगर मैं इसमें ऐसे कर दूं, ये सेवन सेंटीमीटर हो गया चाचा लोग, और ये फोर सेंटीमीटर हो गया, तब इसका क्षेत्रफल कितना होगा बताओ जल्दी फटाफट कमेंट करिए, तुरंत चटाचट चटाचट फटाफट कमेंट करिए, कितना आएगा जल्दी करिए, कर लेंगे ना पक्का? हाँ, जो कल पढ़े थे उसी के आगे है, ये मत सोचना कि ये तो गड़बड़ हो गया, कल जो आपने क्लास पढ़ा था उसी के आगे है ये, ठीक है, कर लोगे? चलो साथियों एक एक फिगर पे बात करते हैं, ज्यादा कुछ नहीं। आयतन तो थ्री डी फिगर में होता है, ये टू डी फिगर है। ए भाई बेइज्जती ना कराओ, मुड़े रहो।
अब इसका हम लोग परिमाप देखेंगे, इसका 28 आंसर आएगा, 28 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। साथियों क्षेत्रफल, आयतन और धारिता तो हम पढ़ ही रहे हैं, लेकिन हमने जो फिगर लिया है इसका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और भी है, परिमाप, जिसे इंग्लिश में पेरीमीटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आ, पेरीमीटर। ये कौन से जानवर का नाम है? जानवर नहीं, math में। किसी भी आकृति की चारों भुजाओं के जोड़ को उसका परिमाप कहते हैं। क्या कहते हैं? चारों भुजाओं के जोड़ को इसका परिमाप कहते हैं। तो भाई सिंपल सी बात है बाबू, अगर ये चार सेंटीमीटर है, एक चीज और सुन लीजिए, चाहे लिख लीजिए, नहीं बाद में लिखवाऊंगा, लास्ट में दिखाऊंगा, सुन लीजिए। किसी भी आयत की, आयत, आयत मीन्स रेक्टेंगल की, लास्ट में ई है, ई फॉर एलिफेंट मतलब हाथी। किसी भी रेक्टेंगल की अम, सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, आमने सामने की, मतलब आप जितने उतना पड़ोसन भी, समझ गए। ये चार है तो ये भी चार, ये सात है तो ये भी सात, ठीक है। इस बात को आप लोग अपने दिमाग में, दिल में रखे रहिएगा। ओके डन। चलो, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं तो भाई जितना चार ये है तो चार ये भी होगा, ये सात है तो ये भी सात होगा। मैंने कहा कि परिमाप चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। चलिए जोड़ लीजिए चाचा लोग, जोड़ लीजिए। सात हो गया, इसके सामने का सात, फिर ये चार, फिर इसके सामने चार, सात सात चौदह, आठ बाईस, आंसर हो गया, है ना कितना आसान। लेकिन आप कहोगे गुरुजी सूत्र वूत्र तो बताया नहीं तू। सूत्र बता देता हूँ, लिखो, देखो सूत्र भी बता देता हूँ, टेंशन मत लो। देखिए फार्मूला कैसे बनाएंगे, जरा ध्यान दीजिएगा। फार्मूला बनाना बहुत ही आसान है, सिंपल सा है बाबू। सुनो, मैंने कहा कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। भाई सिंपल सी बात है, इसमें लंबाई है एक बार, एक बार इधर लंबाई है, यानी अगर हम बात करें यल प्लस यल, अगर लंबाई को यल माना जाए, और इधर चौड़ाई है यानी बी, और इधर भी चौड़ाई है यानी बी, तो सिंपल सा ये जो बन रहा है ये two L plus two B बन रहा है, बन रहा है ना, दो बार जुड़ेगा तो दो एल और दो बी, इसमें से अगर दो कॉमन ले लें तो यल प्लस बी बनता है। यल मतलब लंबाई, इसे हम ऐसा भी कह सकते हैं दो और लंबाई धन चौड़ाई। ये सूत्र बन गया परिमाप का, दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई। समझ में आया ना? फार्मूले रटने का नहीं, समझने का है बस। बताइए समझ में आया ना? तो इसी पे लगे हाथ आप इसका परिमाप बता दो कितना आएगा फिर फार्मूले में। भाई सूत्र में लगा लो तब भी वही आएगा, अरे बाबा कोई दिक्कत नहीं है, रख लो ना, रख लो रख लो। टू इंटू यल लंबाई सात और चौड़ाई चार, दो गुणे सात चार ग्यारह बराबर बाईस सेंटीमीटर। कितना है? ट्वेंटी टू आया ना, मतलब सूत्र से आया तब भी वही आया, वैसे आया था वो तब भी वही आया था।
सबको समझ में आया ना? आपने क्या देखा? आयत का परिमाप और क्षेत्रफल देखा कि नहीं देखा? कहते नहीं नहीं देखा देखा, पूरा देखा। कौन सी कॉमेडी देखे हो ना? वो गया था घाघरा चोली मांगने, चुप चुप के ऐसे कुछ था ना, तो कहता देखो साहब ये मुझे देख रहा है, कह रहा नहीं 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 मैं नहीं देखा, वो कह रहा नहीं नहीं देखा, पूरा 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 देखा, देखा था। चलिए आपने देखा या नहीं देखा, लेकिन मैंने देखा। चलिए अब क्या करेंगे, अब यहां पर हम कुछ थोड़े से मान में चेंजिंग करेंगे और आप उसका आंसर बताएंगे। जैसे देखिए यहां पर मैंने लिख दिया एट और यहां पर मैंने लिख दिया सेवन, अरे भाई सेवन, ओके चलो, तो ये फोर नहीं रहेगा, ये भी सेवन हो जाएगा। अब इसका परिमाप और क्षेत्रफल दोनों बताओ कितना आएगा, जल्दी से फटाफट, हर कोई बता लेगा ना, उम्मीद है कि आप बता लोगे। देखिए इतना ही पढ़ाई आप पूरे 25 मिनट में पढ़ते थे, उतना मैं 10 मिनट में पढ़ा दे रहा हूं। मैं बहुत जल्दी आपको पूरे एक एक घंटे का वीडियो दूंगा, एक एक चैप्टर एक एक क्लास में खत्म हो जाएगा भाई साहब। ईमानदारी से क्लास को लाइक और शेयर करके जाइएगा, कमेंट करके बताइए लाइव वाली बेहतर होती कि ये बेहतर होती है। जिनको सिर्फ पढ़ना सीरियसली उनके लिए बेहतर है, मैं बोल रहा हूँ। जिनको बातचीत करना है, मजा लेना है, हाय पूनम कैसी हो, हाय रवि तुम क्या कर रहे हो, बेबी ने थाना थाया कि नहीं थाया, उनके लिए लाइव वाले मजेदार रहता है। लेकिन जिनको सीरियसली पढ़ना है उनके लिए बेहतर है। बोलो है कि नहीं? कमेंट करके बताना, क्लास को शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू जाना चाहिए। मैं फिर आपको बड़े से बड़े क्लास दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। रात के 10 बजे से डीएलएड यानी सेकंड सेमेस्टर बीटीसी की मैथ होती है और ये जल्दी खत्म हो जाने वाली है, तो थर्ड सेमेस्टर आएगी, फोर भी आएगी, सब आएगी।